जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का एजुकेशन के एट सिक्स में। और रुख करते हैं बिहार की तरफ। एक और तड़कती भड़कती खबर बिहार बीपीएससी परीक्षा को लेकर। बीपीएससी ने एक नया कैलेंडर जारी कर दिया है। जी हां दोस्तों, आज के ही डेट में यानी कि 23 फरवरी को ये नया कैलेंडर जारी किया गया है, जहां पे हम चर्चा करेंगे सड़सठवीं बीपीएससी के मुख्य परीक्षा के रिजल्ट को लेकर, जो कि 14 मई को आने वाली है। अड़सठवीं बीपीएससी अभी हाल ही में आप लोगों ने दिया है, उसका भी रिजल्ट आपको 27 मार्च को दे दिया जाएगा। यही नहीं, अड़सठवीं बीपीएससी में जो छात्र को लग रहा है कि हमारा रिजल्ट आएगा पीटी में, तो मेंस एग्जाम के लिए भी समय आपको ज्यादा नहीं है। 12 मई का एग्जाम है, फरवरी चल रहा है, मार्च अप्रैल मई, इन तीन महीने में अपने आप को इतना बेहतर बना लें, इतने लिखने की शैली को बढ़ा लें कि आप एग्जाम में यहाँ पे सीधे क्वालिफाई करें। और ये एक इतिहास होगा, चूंकि देखिए बहुत समय के बाद जो है ना बिहार में बीपीएससी की इस परीक्षा में बदलाव किए गए हैं। नेटिव मार्किंग रखा गया था पीटी में, और यही नहीं बहुत सारे बदलाव देखने को मिले हैं हमें, जो कि हमने लास्ट वीडियो में आपको अपडेट भी किए हैं। लेकिन आज के इस ताज़ा खबर में एक खबर और जोड़ेंगे, क्योंकि आने वाली अपकमिंग वैकेंसीज की अगर हम बात करें, उनहत्तरवीं बीपीएससी का एग्जाम कब होगा, कब नोटिफिकेशन आ जाना चाहिए इसका, क्योंकि नए कैलेंडर में तो नया नोटिफिकेशन दिया तो गया है, लेकिन नया अपडेट नहीं आया है उनहत्तरवीं बीपीएससी को लेकर। चलिए सबसे पहले तो आपको लिए चलते हैं बीपीएससी का ऑफिशियल वेबसाइट पे, फिर उसके बाद खबरों से और रूबरू करवाएंगे आपको। और यहाँ से जो है आप इसका कैलेंडर जारी कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। और ये जो है आपका कैलेंडर यहाँ पे दिया गया है, इस पर क्लिक करके इसको डाउनलोड जरूर कर लीजिएगा और कर लेंगे। तो ये अपडेट मैं आपको दिखलाने जा रहा हूँ, थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा। और इसमें जो भी नए वैकेंसीज को लेकर नया अपडेट दिया गया है उसके बारे में जानकारी है। तो देखिए ये जितने भी छात्र आप लोग हैं अलग-अलग परीक्षाएं दे रहे हैं, जैसे कि अभी असिस्टेंट प्रोफेसर का इलेक्ट्रिकल के लिए जो दो सौ सतासी पदों की वैकेंसी थी उसका फाइनल रिजल्ट जो है 1 मार्च को आ रहा है। तो ये एक नया अपडेट जोड़ा गया है। लेक्चरार सिविल के लिए भी 1 मार्च तक इसका रिजल्ट आ जाएगा। सीएसई यानी कि कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग वाले छात्र जो लेक्चरर बनने के लिए आवेदन किए थे, एडवर्टीजमेंट संख्या भी दिया गया, भाई चेक करते रहिएगा आप लोग फॉर्म भरे हैं तो। ये देखिएगा यहाँ पे, वहीं पे इलेक्ट्रॉनिक्स लेक्चरर के लिए आपका 1 मार्च को रिजल्ट आ जाएगा। इंग्लिश के लिए जो लेक्चरर के लिए आवेदन किए थे, एडवर्टीजमेंट संख्या 2020 का 8 अप्रैल 2023 को इसका रिजल्ट दिया जाएगा। ये भी सब सब कंप्लीट है, अब रिजल्ट की बारी है। यहाँ पे एक चीज बदलाव देखा गया है, असिस्टेंट प्रोफेसर केमिस्ट्री को लेकर रिजल्ट जो है 28 फरवरी को आ जाएगा और इंटरव्यू होगा आपका 23 मार्च को से पच्चीस मार्च तक, और 3 अप्रैल को इसका फाइनल रिजल्ट दे दिया जाएगा।
वहीं पे असिस्टेंट इंग्लिश, जियोलॉजी, फिजिक्स और मैथमेटिक्स के लिए भी यहाँ पे अपडेट दिया गया है, नए रिजल्ट के डेट को लेकर भी, और यहाँ पे फाइनल रिजल्ट को भी अपडेट कर दिया गया है। तो ये तो हो गई उन खबरों के बारे में जो कि बीपीएससी इनकी परीक्षाएं लेता है। बाकी सारे चीज़ों में बदलाव नहीं किया गया है। यहाँ पे वही जो अपडेट है डेट आपका, उस डेट में आपका रिजल्ट आएगा। आइए नीचे आते हैं और यहाँ पे देखते हैं असिस्टेंट इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग के लिए यहाँ पे अभी तक डेट नहीं दिया गया है। प्रिंसिपल के लिए भी जो वैकेंसी आई हुई है उसके लिए भी डेट नहीं दिया गया है फाइनल रिजल्ट का, और जो कि 21 अक्टूबर 2022 को इसका इंटरव्यू हो चुका है, इसका भी हो चुका है 16 नवंबर को। और प्रोफेसर के लिए भी अभी इसका नया डेट नहीं दिया गया रिजल्ट को लेकर। एचओडी मैकेनिकल के लिए 35 वैकेंसी थी, जहां पे 28 फरवरी 2023 को आपका रिजल्ट आ रहा है। और एक बदलाव और देखने को मिला है इस नए कैलेंडर में, डायरेक्टर आईजीआईसी के तहत एक वैकेंसी निकाली गई थी, जहां पे अभी डेट इसका मेंशन नहीं किया गया है। आगे चलते हैं जहां पे बदलाव किए गए हैं। जिला कला और संस्कृति पदाधिकारी के लिए 38 वैकेंसी निकाली गई थी, एडवर्टीजमेंट संख्या एक दो हज़ार इक्कीस। तो ये 2021 का भी पहला वैकेंसी था। कंडक्ट फ्रॉम 19 जनवरी 2023 से लेकर 21 जनवरी 2023 तक इसका एग्जाम हुआ था और 22 जून तक इसका फाइनल रिजल्ट दिया जाएगा। इंटरव्यू जो है जून में ही होगा, 5 जून को और 6 जून को, ये ध्यान रखेंगे यहाँ पे। ओके, अब यहाँ पे अगर हम बात करें एलडीसी परीक्षा को लेकर, जहाँ 24 पदों की वैकेंसी थी, तो 5 अप्रैल को फाइनल रिजल्ट दिया जाएगा। टाइपिंग टेस्ट इसका 20 मार्च को लिया जाएगा। वहीं पे प्रधान शिक्षकों की बात कर ले यहाँ पे दोस्तों, तो अभी तक कोई डेट मेंशन नहीं किया गया है। अड़सठवीं बीपीएससी की बात होगी यहाँ पे, जिसका एग्जाम अभी हाल ही में आप लोगों ने दिया है 324 पदों के लिए, तो 9 अक्टूबर 2023 तक इसका फाइनल रिजल्ट दे दिया जाएगा अड़सठवीं बीपीएससी को लेकर। ठीक, अब देखिए 27 मार्च को इसका जो है आपका रिजल्ट आ जाएगा पीटी का। फिर 12 मई को जो है आपको इसका एग्जाम डेट रखा गया है मेंस को लेकर। इंटरव्यू का डेट अठारह ग्यारह अगस्त को रखा गया है। तो ये डेट यहाँ से आप लोग चेक कर लीजिएगा। वहीं सड़सठवीं बीपीएससी, जहाँ पे सबसे ज़्यादा इतिहास में बीपीएससी के सबसे बड़ा वैकेंसी था, और यहाँ पे फाइनल जो आपका रिजल्ट पब्लिश किया गया था 17 नवंबर को पीटी का, और यहाँ पे कंफर्म जो आपका इंटरव्यू वगैरह जो होना था ये 29 मई को होगा यहाँ पे फाइनल, और रिजल्ट जो है 28 जुलाई 2023 को फाइनल दे दिया जाएगा। तो ये जो है आपका फाइनल रिजल्ट का डेट है सड़सठवीं बीपीएससी को लेकर। लेकिन जो रिजल्ट है आपका मेंस का, वो आपको जो है 14 मई को दे दिया जाएगा। इंटरव्यू जो होगा इसका 29 मई को होगा और फाइनल रिजल्ट आपका 28 जुलाई तक आ जाएगा। तो जुलाई में ये हो जाएगा और अक्टूबर में अड़सठवीं हो जाएगा। लेकिन उनहत्तरवीं के बारे में यहाँ पे कोई अपडेट नहीं दिया गया है। बाकी जो परीक्षाएं थी वो एज इट इज़ हैं। यहाँ पे कुछ कुछ वैकेंसीज के बारे में थोड़ा सा डेट फेर बदल किया गया है, तो आप लोग उस अगर वैकेंसी से रिलेटेड हैं तो आप लोग जरूर देखिएगा। यहाँ पे कुछ बदलाव आपको डेट्स को लेकर किए गए हैं।
ठीक है, अब नीचे कोई भी वैकेंसी नहीं है, एक वैकेंसी नहीं आई है दोस्तों। तेईस दो हज़ार तेईस एडवर्टीजमेंट संख्या है, बत्तीसवीं जुडिशियल सर्विस के लिए है, 155 पदों की वैकेंसी है, जिसके बारे में हमने आपको ऑलरेडी वीडियो बनाया है। इसका प्रीलिम्स एग्जाम 4 जून को होगा और रिजल्ट 4 जुलाई को दिया जाएगा, लेकिन इंटरव्यू वगैरह का डेट और फाइनल रिजल्ट का डेट अभी कुछ नहीं दिया गया है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि अभी यहाँ पे फेरबदल हुई हैं, नई वैकेंसीज में ये अपडेट कर दिया गया है। लेकिन उनहत्तरवीं बीपीएससी के लिए क्या, कब होगा इसका बहाली, क्योंकि इसके लिए हमने आपको ऑलरेडी एक वीडियो बनाया भी था जहां पर अतुल प्रसाद जी ने, अब देखिए मैं आपको, आप सभी छात्रों को एक चीज़ और नोटिस करना चाहूँगा कि आप लोग जो टैग करते हैं ना अतुल प्रसाद जी को, इनका कोई ऑफिशियल ब्लू टिक वाला अभी तक इनका नहीं बना है ट्विटर। तो आप लोग जो है ना at the rate Atul Prasad लिख देते हैं और ये अतुल प्रसाद जो है ना किसी और को आप टैग कर रहे हैं। इनको टैग करना है किसी चीज़ को लेकर तो अतुल पी मेल है ना, इनका ये ऑफिशियल आपका ट्विटर हैंडल है अतुल पी मेल, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। इनको टैग करना होगा, कोई चीज़ पूछना होगा इनसे या फिर जानकारी देनी होगी तो यहाँ पे टैग कीजिएगा। आप लोग Atul Prasad at the rate लगा के टैग कर रहे हैं तो वो किसी और को जा रहा है टैग, ठीक है, तो वो चीज़ें आप लोग थोड़ा सा ध्यान से देख लीजिएगा। अब इन्होंने उनहत्तरवीं बीपीएससी को लेकर अपडेट भी दिए थे दोस्तों, जो कि मैं आपको एक न्यूज़पेपर के माध्यम से आपको अप टू डेट भी किया था और इन्होंने भी कहा था उनहत्तरवीं बीपीएससी के बारे में यहाँ पे, है ना। तो ये सारी चीज़ें कंडक्ट होगी। अब आपको एक ही एग्ज़ाम होगा जो कि सेम पैटर्न के एग्ज़ाम होते हैं, जैसे कि सीडीपीओ हो गया, बीपीएससी हो गया, आ, या फिर आपका ग्रेजुएट लेवल का जितना भी एग्ज़ाम है, है ना, ऑडिटर का एग्ज़ाम हो गया या फिर असिस्टेंट का एग्ज़ाम हो गया, जितने भी एग्ज़ाम हो रहे हैं बीपीएससी के तहत जिनका एग्ज़ाम पैटर्न पीटी का सेम है, तो उनका एग्ज़ाम एक कॉमन एग्ज़ाम होगा, उसके बारे में अपडेट उन्होंने दिया था। और उसी समय उन्होंने एक न्यूज़ भी अपडेट किया था, मैं आपको वो न्यूज़ भी दिखाना चाहता हूँ यहाँ से, देखिए, जो कि आपको 12 फरवरी को ये अपडेट आया था दोस्तों। अब बार बार नहीं देनी होगी पीटी परीक्षा, बीपीएससी आगे से एक जैसी परीक्षा के लिए यहाँ पे संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा लेगा। अब इसमें उनहत्तरवीं बीपीएससी को लेकर भी डेट मेंशन कर दिया गया था, क्योंकि उन्होंने अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बातें कही भी थी। अभ्यर्थियों को अब बिहार लोक सेवा आयोग के पीटी परीक्षा के बार बार नहीं देनी होगी। बीपीएससी कई मिलती जुलती परीक्षाएं संयुक्त कई यानी कि कंबाइंड पीटी परीक्षा ले रहा है, इसके लिए मेरिट लिस्ट अलग अलग बनेगी, लेकिन रिजल्ट अलग अलग आएगा, यानी कि मेरिट लिस्ट भी अलग बनेगा, आपका रिजल्ट भी अलग आएगा। जैसे कि मान लीजिए कि आप उनहत्तरवीं बीपीएससी दे रहे हैं, सीडीपीओ भी दे रहे हैं, तो सीडीपीओ का रिजल्ट भी अलग आएगा, इसका मेरिट भी अलग बनेगा, क्योंकि इसका मेंस का एग्जाम भी अलग होगा। सिर्फ पीटी एग्जाम जो होगा, आपके प्रीलिम्स एग्जाम जो होगा, वो कॉमन एग्जाम ले लिया जाएगा उनहत्तरवीं बीपीएससी को लेकर। अब डेट यहाँ पे मेंशन कर दिया गया था दोस्तों कि 30 सितंबर को उनहत्तरवीं का कॉमन पीटी परीक्षा होगा, और ये उन्हीं के कथन अनुसार ये आया था। तो जब 30 सितंबर को आपका कॉमन एग्जाम होगा तो यानी कि ठीक दो महीना पहले आ जाइए, क्योंकि एडमिट कार्ड जारी होता है, फिर उसमें टाइम लगता है, एग्जाम डेट आते हैं उसमें टाइम लगता है। तो अगर जुलाई तक, चूँकि देखिए 27 जुलाई को आपका जो है इंटरव्यू का रिजल्ट आ जाएगा, किसका? सड़सठवीं बीपीएससी का, और अक्टूबर तक मामला जाएगा अड़सठवीं का। तो सड़सठवीं का 27 जुलाई को जैसे ही इसका रिजल्ट दिया जाएगा, मेन एंड फाइनल रिजल्ट जब दिया जाएगा तो NOTIFICATION हो सकता है आपको जून या जुलाई में दे दिया जाएगा। तो हो सकता है कि जुलाई में NOTIFICATION आ जाए। तो सभी विभागों को अधियाचना भी भेजी गई है कि आप लोग इसमें नई वैकेंसीज में अपने वैकेंसीज को ऐड करें, नियुक्तियों को बताएं, ताकि इसमें बहाली की प्रक्रिया हम लोग करा सकें। तो ये सारी चीज़ें हैं दोस्तों। तो जून जुलाई तक हो सकता है कि आपका उनहत्तरवीं बीपीएससी को लेकर यहाँ पे रिजल्ट सॉरी NOTIFICATION आपको यहाँ से दे दिया जाएगा। तो कब होगा NOTIFICATION, कब आएगा? तो जुलाई में आ सकता है। बीपीएससी आपका अड़सठवीं का रिजल्ट आएगा 27 मार्च को, और फिर मेंस होगा इसका। सड़सठवीं बीपीएससी का मेंस का रिजल्ट 14 मई को देगा, फिर उसके बाद इंटरव्यू होगा और फाइनल रिजल्ट दिया जाएगा। और अड़सठवीं बीपीएससी मेंस जो होगा आपका 12 मई को हो जाएगा। उनहत्तरवीं बीपीएससी के लिए तैयारी में आप लोग लग जाइए, क्योंकि बहुत ही फास्ट मोड पे बीपीएससी चल रहा है। और यहाँ पे उनहत्तरवीं बीपीएससी का NOTIFICATION आने से पहले खुद को तैयार कर लीजिए। जितने भी छात्र उनहत्तरवीं बीपीएससी की तैयारी करना चाहते हैं हमारे साथ जुड़िए हमारे चैनल YT Education के टेलीग्राम पे भी, जहाँ पे क्विजेस कराए जाएंगे आप लोगों को, पेड बैचेस भी दिए जाएंगे, ताकि अभी से ही आपकी तैयारी शुरू हो सके। और बहुत ही जल्द उसका अनाउंसमेंट हम लोग करेंगे ताकि आप लोगों को जोड़ा जा सके वहाँ पे। जय हिंद दोस्तों, आगे के अपडेट के लिए फिर मिलेंगे।